अच्छा मोदी जी एक बात बताओ, ये जैकिट के मैनू फैक्सिरिंग कार खाने में आप मुझे इसी लिए लेकर आए हो, यहाँ जैकिट के कार खाने पे आप लागे मुझे सिर्फ सब्जी बनबा रहे हो, और मसीन से जैकिट आप सिल रहे हो, मैं आपके सास्थ सिलाई उसके बाद मैं तुमें सिलाई मसीन पे पेटा के तुम से जैकिट सिल बाता हूँ, लेकिन तुम जैकिट को सही तरीके से सिलना जानी नहीं पा रहे हो, पूरा महीना होने को जा रहा है, अभी तुम सही तरीके से इस सिलाई मसीन को चलाना तक नहीं जानी हो, लेकिन मोदी तुमने उल्टी सीती सी रखी है इसे मैं उधेर ना हूँ दो बारा से लगे दो योगी जी आपका यही चिंदी रोना रहता है इसलिए हम आपके कार काने पे काम करने के लिए नहीं आ रहे थे मैं तो आपके कार काने पे काम करना ही नहीं जा रहा था अगर जैकेट की सिलाई सही तरीके से नहीं वो पाईगी, मुझे जैकेट में कोई भी दिक्कत दिकी, तो मैं यहीं पे तोबारा सिलबा लूँगा, अगर जैकेट खराब होगी, तो मार्केट में मेरी जैकेट कैसे बिकेगी? योगी जी आप भी बेबालतू की बात करते हो कोई भी जैकेट बिखने से रुख जाती है कोई हमेसा के जैकेट के कार काने में तो जैकेट की सिलाई करने वाले लोग अच्छी तरीके से सिलाई भी नहीं कर रहे हैं और वो कुछ नहीं बोलते हैं लेकिन आपने तो नाग में दम कर रखा है कभी कहते हो जैकेट की चैन सही तरीके से नहीं लेगी कभी कहते हो सिलाई सही तरीके से नहीं हुई क्या क्या करें हम और एक जैकेट की सिलाई के आप पूरे सो रुपे देती हो कम से कम दो सो रुपे दो तो अच्छी तरीके से सिलाई भी करें हम राषल तुम बेबालतू की बात कर रहे हो दो सो रुपे में तो योकी जी की एक जैकिट मार्केट में पिकेगी भी नही तुमसे सिलाई नहीं कर पाएंगे तुम उनके कितनी तारी भी करते रहों और वाइनों को वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो मोदी जी एक बात बताओ आप हमसे इस तलाब के अंदर से सिंगाले तोनले के लिए लायो लेकिन इस तलाब में तो सिंगाले आया ही नहीं लगता है आपने सिंगाले की खेती सही तरीके से की ही नहीं है पत्ती में सही तरीके से सिंगाला आया ही नहीं योगी जी क्या बताऊं सारी दबाओं का अच्छी तरीके से छलकाओं कियां बड़ी मेनस से इस तालाब के अंदर मैंने सिंगाले की खेती की लेकिन सिंगाला आया ही नहीं पत्ती की अंदर लगता है इस बार सिंगाले की खेती में बहुत बड़ा घाटा होंगा मोधी जी गाटा कैसे होगा आप जो सिंगाला तोलने के लिए मस्दूरों को लाए हो ये सही तरीके से सिंगाले को तोली नहीं रहे है ये देखो मैंने तो एक पूरी टब भर के सिंगाले तोली है मैं कोई दूसरी जगा से सिंगाले तोली निकाल रहा हूँ इसी तालाम में स करते हो राहूल बिल्कुल सही गह रहा है तुम सही तरीके से पत्ती के अंदर से सिंगाले को तोड़ी नहीं पा रहे हो सिंगाले पानी में छुपी हुई है तोनों सही तरीके से मैं अपनी सिंगाले की केती में तुम चारों लोगों से सिंगाले तोड़बाने के लिए लाया के आप ने कौन से ज़ाता सिंगाले तोर लिए आप भी तो हमारे साथ गड़े तो लगां ने लगा है लानु जी कए तो तुम ठीक रहे हूं तमारी बास सें वह कूं नहीं आ रहा हूं बहुंग से मिल जा रहा ही जब्कि मेरी पूरी की पूरी खेती में संगाले से तरीके से आई नहीं है मोदी जी आप तो सिंगाले ऊपरी ऊपर पती में देख रहे हो आपके सिंगाले सारे के सारे पती से तूटके तालाब की तली में जाकर गिर गए मैं तालाब की तली से ये सिंगाले उड़ा उड़ा के ला रहा हूं आप तक मैं इसी टेंसल में था कि मेरी सिंगाले की खेती में हुआ क्या सारे के सारे सिंगाले गए कहां मुझे क्या पता सिंगाले अपने आप तूटके नीचे तालाम में जमीन में गिर गए और भाई लोगों वीडियो ले करो चैनल को सब्सक्राइब करो राहूल तुम्हें अंगूरों के अंदर कुछ जाता ही बचन नहीं लग रहा है राहूल ये अंगूर तो उठाए नहीं जा रहा है अपना लोगों से इने लेकर चला तक नहीं जा रहा है लेकिन समझ में नहीं आता राहूल तुमने मैंने मिलके अंगूर की खेती की दी लेक साल इने अंगूरों के 20 से दूसरे अंगूर उगाएंगे लेकिन मोधी जी समझ में नहीं आ रहा है इतनी बड़े अंगूर यह अपने पेड़ में हो कैसे गए अरे मोधी जी यह देखो सामने से कोई चले आ रहे हैं इनसे सामने टकरा मत जाना पहुत पचने अंगूर में सह की से कदम रखो अरे भाइस आप कहा चले आ रहे हो एक तो इन अंगूरों को लेकर चलना बड़ा मुझिल है और आप सामने चली आ रहे हो अरे मोधी जी आप रास्ते में मिल गए आपका नाम पूस्ते पूस्ते आया हूं अरे पूरे सहर में आपके अंगूरों के चरची ह हमने सुना है आपके बगीचों में बहुत बढ़े बढ़े अंगूर की पैदाबार हुए है अरे क्या हमारे सहर तक चर्ची हो गए भाई साब यह देखो यहीं अंगूर है जिसे हम ले जा रहा है इतने बड़े बड़े अंगूरों की पैदाबार हुई है हमारे बगीचों में तो भाईसाब क्या आप सहर से आए हूँ हाँ मोदी जी मुझे तो आपका नाम भी पता है मैं आपका नाम पूस्ते पूस्ते यहां तक आया हूँ चारो तरफ एरिये में आपी का नाम है के आपके यहां पर बहुत बड़े बड़े अंगूरों की पैदाबार हुई है एक एक अंगूर तरबूज के बराबर है और मैं देख भी रहा हूँ एक अंगूर का गुच्छा आप लगड़ी में बांद के ले जा रहे हो बोबी दो लोग भाई साब दो लोग इसलिए ले जा रहे है एक आदमी से यह अंगूर जाता भी नहीं इसमें कम से कम तीन कॉंटल बज़नूगा राहूल अपना तुम मसूर होग है चारो तरफ अपने अंगूर की चर्चे हो रहे है अरे मोधी जी राहूल रुख जाओ रुख जाओ एक अंगूर मुझे कुना देतो कितने रुपए का बेच रहे हो अगले सहसी कहसे तुम्हें अंगूर देते तुमने भी तो अंगूर की खेती किये तुमारे तो पोई छोटे छोटे से अंगूर है बाई साब बैसे तो अंगूर मैं भी लेने के लिए आया था आप से आप अंगूरों को बेचोगे इस अंगूर के गुच्छे को बेच दो मैं अपनी कार लाया हूँ कार में इन अंगूरों को ले जाऊंगा रखके इसका मतलब आप हमारे अंगूर घरीदने के लिए आयो अरे अंगूर भाई साब हम नहीं बेचेंगे इन अंगूरों को हम घर बैटके आराम से काटके गाएंगे एक अंगूर को तरबूच के तरह काटके गाएंगे और भाई लोगो वीडियो लेक करो चैनल को सब्सक्राब करो राहूल इस धान की पैदाबार करने के लिए बहुत जादा मेनत करना पड़ती है बेहिसा मेनत करना पड़ती है अब तुम ही देख लो पहले तो धान की रुपाई करी गई उसके बाद धान की फसल बढ़ी हो गई अब उसके बाद धान की कटाई करके धान की इस फसल को खेतों से निकाल के घर ले जाना पड़ना है मोदी जी इस धान की फसल को ले जाना तो पड़ेगा घर देख रहे हो कितनी जादा बारे सोई है खेतों में तो पानी बढ़ा पढ़ा है इसलिए धान की इस फचल की कटाई करके अपना लोग इस धान की फचल को घर ले जा रहे हैं और घरी अपना लोग धान को इस प्याल से अलग कर देंगे फिर बस धान का बीच बीच बचेगा फिर उस धान को अपना लोग ले जा के मंडी में पेश देंगे, मेनत तो बहुत करना पड़ती है मोधी जी धान की फसल उगाने में, और आप कैसे अलके अलके चल ले ओ, तेजी से चलो, राहुल जिस तरीके से चलने गा, उसी तरीके से तो चलूंगा, अरे मेरे कोई पंख तोड़ी लगे हैं जो ओड़के घर पहुत जंगा, और आज मैंने धान की फसल को टेंटे में कुछ जादा ही बांद लिया, लेकर चलना बड़ा मुस्किल हो रहा है, बहुत बचन है, योगी जी आप कैसे चुपो, आप पतातो, आपकी गेत में इस बार कैसी फसल हुई है मोदी जी क्या बताओं, देखी सकते हो कितनी जाता पसल हुई है, मुस्किल से थोड़ा सा अनाच पैटा हुआ है, एक बीगा केज में मेरे, मोदी जी अपना तुम सब लोगों की बहुत कम कम जमीन है, किसी की एक बीगा, किसी की दिर बीगा, किसी की दो बीगा, मजे तो लालू जी की हैं उनकी कम से कम 50 वीगा जमीन है अगर मेरे भी 50 वीगा जमीन होती मैं भी घर बाइट के खाता आराम से इतनी मेहनत मैं नहीं करता मैं तो मजदूरों से मेहनत कराता योगी जी आप भी बेबालतु की बात करते हो लालू जी की भले ही 50 वीगा जमीन है लेकिन वो भी दिन रात खेतों में जुटे रहते हैं, इसी तरीके से मेहनत करके, वो खूब जादा अना जुगाते हैं, और मंडी में बेच के अच्छे दाम कमाते हैं, और आप कह रहे हो, अगर आपकी जादा जमीन होती हैं, आप मजदूरों से काम धोरी कराते हैं, वो खुद काम करते हैं, देखो कहजरी भाई जी, तुम तो मुझे जाता ज्यान देने की कोसिस करो मत, ये तो मेरी सोच है, तुम अपनी सोच होता हो, योगी जी मैं आप से सोटे का सहमत हूँ, अगर जाता जमीन होती, तो मैं भी जाता मेनत नहीं करता, लेकिन क्या करें, इतने नाहून का जमीन है, अखलेस है कहां, अरे सबसे पीची अखलेस रह गया, और भाई लोगो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राब करो,